Hello welcome back students, सबका स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पे। बच्चों, क्लाउज का क्लास मैंने लिया, क्लाउज के जो पार्ट्स होते हैं उसका क्लास मैंने लिया, क्लाउज से रिलेटेड जो भी पॉइंट्स है उसको मैंने क्लियर किया। आज मैं क्लाउज के एक और पॉइंट्स को क्लियर करना चाहता हूँ। आज के इस वीडियो में क्लाउज को मैं बताऊँगा जो noun clause, adjective clause, adverb clause क्या है, इसका प्रयोग सेंटेंस में कैसे होते हैं क्लॉजेज में, तो इसको हम लोग आज विस्तार से समझेंगे, सीखेंगे। चलिए बिना समय गवाए हम लोग आज का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके पहले बता दूं, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर ज़रूर करें, इससे हमें उत्साह, एनर्जी मिलती है। हम लोग बहुत मेहनत करते हैं आप तक वीडियो पहुंचाने के लिए। तो बच्चों चलिए बिना समय गवाए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग देखेंगे क्लाउज के जो सबऑर्डिनेट क्लाउज होते हैं उसके जो पार्ट्स हैं उसको हम लोग देखेंगे कि noun clause, adjective clause और Adverb clause जो होते हैं वो किस तरह से होते हैं, वो काम कैसे करते हैं सेंटेंसेस में, ठीक है, क्लॉजेज में वो काम कैसे करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग noun clause के बारे में सीखेंगे। noun clause जो होते हैं वो क्या है। यस, इसका डेफिनेशन पहले देख लेते हैं कि noun clause का जो डेफिनेशन है वो क्या है, और पहले मतलब समझ लेते हैं, उसके बाद हम लोग सेंटेंसेस के माध्यम से सीखेंगे कि noun clause का प्रयोग किस तरह से होता है और noun clause है क्या, noun clause का शुरुआत कैसे होता है, हम लोग कैसे पहचानेंगे कि noun clause कौन सा है, ठीक है। चलिए पहले हम लोग डेफिनेशन समझ लेते हैं। A noun clause is a dependent clause. मैंने पिछले वीडियो में क्लाउज के वीडियोज़ में बताया था कि डिपेंडेंट क्लाउज जो होता है वो दूसरे क्लाउज पे निर्भर रहता है, ठीक है। तो डिपेंडेंट क्लाउज जो होता है वो एक तरह से सबऑर्डिनेट क्लाउज होता है, और सबऑर्डिनेट क्लाउज जो होता है वो प्रिंसिपल क्लाउज पे डिपेंडेंट होता है, ठीक है। तो noun clause जो होता है वो एक डिपेंडेंट क्लाउज होता है, मतलब जब noun clause लिखा जाता है तो कहीं ना कहीं वो किसी न किसी प्रिंसिपल क्लाउज पे निर्भर रहता है, किसी न किसी क्लाउज पे वो निर्भर रहता है, इसलिए इसे डिपेंडेंट क्लाउड क्लाउज कहा गया है, ठीक है। A noun clause is a dependent clause that acts as a noun. और वो जो क्लाउज, जो क्लाउज बनता है, जो डिपेंडेंट क्लाउज है और जो नाउन के जैसा काम करता है, ठीक है। आपको ये समझना कि वैसे क्लाउज जो नाउन के जैसा काम करता है, it means कि यहाँ कहने का मतलब है कि जैसा नाउन किसी सेंटेंस में काम करता है, जैसे नाउन में नाउन का प्रयोग किसी सेंटेंस में होता है, उस तरह से यदि किसी क्लाउज का प्रयोग होता है नाउन के जैसा, तो वो एक noun clause है, ठीक है। तो noun clause क्या हो गया कि नाउन के जैसा प्रयोग होने वाले सेंटेंस जो एक डिपेंडेंट क्लाउज है वो नाउन के जैसा प्रयोग होता है तो वो noun clause हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, noun clauses start with the words. यहाँ आपको ध्यान में रखना होगा ये, ठीक है। इसके साथ साथ ठीक है, यहाँ मैं आपको बता देता हूँ कि noun clause जो होते हैं वो, वो स्टार्ट्स होते हैं, वो स्टार्ट होते हैं किससे, कुछ वर्ड मैं लिख रहा हूँ, इन वर्ड्स के साथ वो स्टार्ट होते हैं। इट मीन्स कि noun clause का शुरुआत होते हैं इन वर्ड्स से, यानी शुरुआत में ये सारे वर्ड्स होते हैं। हाउ हो सकते हैं, दैट हो सकते हैं, व्हाट हो सकते हैं, whatever, when, where, whether, which, whichever, who, whoever, whom, whomever and why, ये सारे वर्ड्स हो सकते हैं आपके noun clause, अ, के शुरुआत में। यानी वैसा डिपेंडेंट क्लाउज, वैसा डिपेंडेंट क्लाउज जिसका शुरुआत में ये सारे वर्ड्स रहता है तो उसे noun clause कहते हैं। मैं फिर से दोहरा रहा हूँ, वैसा डिपेंडेंट क्लाउज जिनके शुरुआत में ये सारे वर्ड्स जिसको, जिनको मैंने अभी बताया उनके शुरुआत में रहते हैं, डिपेंडेंट क्लाउज के शुरुआत में रहते हैं, तो वो एक noun clause है। ठीक है, तो ये डेफिनेशन आपने समझ लिया noun clause क्या होता है। अब noun clause के प्रयोग हम लोग सीखेंगे और साथ-साथ आपको बताऊंगा कि noun clause है कैसे। ठीक है, <clears throat> देखिए, noun clause is act as subject of main verb. Noun clause का प्रयोग होता है किसी मेन वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में। ठीक है, तो मैं यहाँ दो सेंटेंस लिख रहा हूँ, ये दो सेंटेंस है, ये किसी सब्जेक्ट के रूप में noun clause का प्रयोग होता है। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि noun clause वैसे इंडिपेंडेंट, वैसे डिपेंडेंट क्लाउज होता है जो किसी दूसरे क्लाउज पे निर्भर रहता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग देखेंगे ये दोनों सेंटेंस के माध्यम से कि noun clause जो होते हैं वो कैसे होते हैं, वो दूसरे क्लाउज पे निर्भर होता है और noun clause जो होता है किसी मेन वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में होता है, किसी मेन वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में होता है। तो देखना <clears throat> मैं अंडरलाइन, अंडरलाइन कर देता हूँ वेदर सी। ठीक है, मैंने आपको डेफिनेशन बताया कि वैसे क्लाउज जो, वैसे डिपेंडेंट क्लाउज जो दूसरे के ऊपर निर्भर करता है, दूसरे क्लाउज के ऊपर निर्भर करता है और जिसका शुरुआत में ये सारे वर्ड्स हो सकते हैं, जैसे यहाँ वाट लगा हुआ है, यहाँ वेदर लगा हुआ है, इसका मतलब आप समझ लें कि जो मैंने अंडरलाइन किया वो एक noun clause है, यह एक noun clause है। अब सबसे पहले ये सब्जेक्ट, सब्जेक्ट या सब्जेक्ट जो वर्ब, मेन वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में कैसे हुआ है वो देखना है। सबसे पहले तो मेन वर्ब ये है, यहाँ मेन वर्ब ये है, ये जब मेन वर्ब है तो इसका सब्जेक्ट ये है, इसका सब्जेक्ट ये है। ठीक है, तो इसके माध्यम से हमने समझा कि, अ, जो noun clause होते हैं वो किसी मेन वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग होता है। तो यहाँ इज हो, हो गया मेन वर्ब, ठीक है, इज हो गया मेन वर्ब, और इसका जो सब्जेक्ट है वो है what you से, इसका जो सब्जेक्ट है वेदर शी विल कम। ठीक है, यस, तो हमने दे, हमने देखा इसमें कि noun clause जो है वो किसी भी मेन वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में होता है। यहाँ मेन वर्ब is है, यहाँ भी इज़ है, लेकिन इसके पहले जो है यही सब्जेक्ट है और ये जो है एक क्लॉज है व्हाट यू से, इसमें सब्जेक्ट भी मिल जाएगा आपको, वर्ब भी मिल जाएगा, लेकिन इसकी शुरुआत हुई है व्हाट से। अब यहाँ देखना वेदर से विल कम, एक पूरा सेंटेंस हो जा रहा है जबकि इसकी शुरुआत हो रही है वेदर से, ठीक है। ये कंप्लीट सेंटेंस तो नहीं है, इसमें कहीं ना कहीं ज़रूर लगता है आपको कि किसी न किसी सेंटेंस पे ये डिपेंडेंट है, जो कि है यहाँ पे इज़ ट्रू, यहाँ है इज़ नॉट नॉन, ठीक है। तो ये मेन वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग हुआ है। फिर नेक्स्ट हम लोग देखेंगे जो noun clause है वो ऑब्जेक्ट ऑफ ट्रांजिटिव वर्ब होता है। ट्रांजिटिव वर्ब पे, इंट्रांजिटिव वर्ब पे मैंने वीडियो बनाया है, आप उसे देखें, आपको सारी बातें समझ आ जाएगी कि ट्रांजिटिव वर्ब क्या है, इंट्रांजिटिव वर्ब क्या है, ठीक है। तो ट्रांजिटिव वर्ब मैं बता दूँ कि ट्रांजिटिव वर्ब होता है वैसा वर्ब जिसके बाद कोई ना कोई ऑब्जेक्ट आता है, ठीक है। तो कोई वर्ब के बाद यदि noun clause आता है तो वो उस noun clause का प्रयोग ऑब्जेक्ट ऑफ ट्रांजिटिव वर्ब के रूप में होता है। अब देखना ये वर्ब है, ठीक है। अब देखना ये जो है ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और इसका शुरुआत हुआ है व्हाट से। मैंने बताया कि इन सारे वर्ड से शुरू होता है तो एक noun clause है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये noun clause हो गया, ठीक है। अब देखना यहाँ पे I hope that it will rain today. अब देखना ये, ठीक है, ये वर्ब है, ये वर्ब है और ये वर्ब है, इसका ऑब्जेक्ट ये भी है और देखना इसका ऑब्जेक्ट ये है। तो ये जो प्रयोग हुआ है ये एक क्लॉज है और क्लॉज होने के साथ साथ ये जो वर्ब का ऑब्जेक्ट है, ये क्लॉज होने के साथ साथ इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो ये हो गया प्रयोग ऑब्जेक्ट ऑफ ट्रांजिटिव वर्ब, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे object of preposition. Noun clause का प्रयोग ऑब्जेक्ट ऑफ प्रीपोजिशन भी होता है, यानी प्रीपोजिशन के बाद noun clause का प्रयोग होता है, होता है, होता है। तो कुछ सेंटेंसेस के माध्यम से हम लोग देखेंगे कि ऑब्जेक्ट ऑफ प्रीपोजिशन का प्रयोग कैसे हुआ noun clause के रूप में, ठीक है। सबसे पहले सेंटेंस को देखें, she is asked of what he said. यहाँ देखना सबसे पहले यह एक noun clause है चूँकि इसकी शुरुआत हुई है व्हाट से, ठीक है। अब इसके जस्ट पहले देखना ये जो ऑफ है, ऑफ क्या है, एक प्रीपोजिशन है, ऑफ एक प्रीपोजिशन है। तो प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट का मतलब है कि प्रीपोजिशन के बाद, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट का मतलब है प्रीपोजिशन के बाद noun clause का प्रयोग होना, ठीक है। तो यहाँ प्रीपोजिशन के बाद noun clause का प्रयोग हुआ, इसका मतलब कि ऑब्जेक्ट ऑफ प्रीपोजिशन, ठीक है। इस सेंटेंस को देखें, सक्सेस डिपेंड्स ऑन, देखना यह एक noun clause है, ठीक है, यह एक noun clause है चूँकि इसकी शुरुआत हुई है हाउ से, और यह जो है ये ऑब्जेक्ट है किसका, ये प्रीपोजिशन ऑन का, ऑन एक प्रीपोजिशन है, इसका यह ऑब्जेक्ट, ठीक है।
यस, तो मैंने आपको बताया कि noun clause जो होते हैं उसका डेफिनेशन बताया, और noun clause का प्रयोग जो है, अ, स-, अ, subject of main verb, object of transitive verb, object of preposition के रूप में कैसे होता है, इसको मैंने क्लियरली आपको बताया। चलिए हम लोग नेक्स्ट पार्ट को देखते हैं। यस, सो स्टूडेंट्स, हम लोग अब noun clause के बाद, noun clause को हमने देखा, noun clause के बाद हम लोग अब adjective clause को देखेंगे। Adjective clause को देखेंगे। यस, adjective clause को इसका, अ, डेफिनेशन हमको समझना, बस एक लाइन का डेफिनेशन है, इसको समझना है। Adjective clause qualifies a noun और ए प्रोनाउन। Adjective clause जो होते हैं वह किसी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाइज, किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता को बतलाता है, adjective clause कहलाता है। ठीक है, अब देखें इसको और एक नाम से जाना जाता है, it is called relative clause, यानी adjective clause को रिलेटिव क्लॉज भी कहते हैं। Adjective clause का परिभाषा हमने समझा कि adjective clause जो होते हैं वो किसी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करते हैं, उसकी विशेषता को बतलाता है, बतलाता है। और adjective clause को हम लोग रिलेटिव क्लॉज भी कहते हैं। यहाँ adjective clause यानी क्लॉज जो होता है एक पूरा सेंटेंस होगा, <clears throat> एक पूरा सेंटेंस होगा जो किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता को बतलाता है। ठीक है, अब चलिए adjective क्लॉजेज जो होते हैं वो स्टार्ट होते हैं, वो शुरुआत होते हैं, उसकी शुरुआत होती है किससे? हु से हो सकती है, होम से हो सकती है, हुज से हो सकती है, विच से हो सकती है, दैट से हो सकती है, बट से हो सकती है, एज से हो सकती है इत्यादि। यानी इन सारे वर्ड से adjective clause की शुरुआत हो सकती है। और adjective clause जो होता है वो डिपेंडेंट होता है दूसरे क्लॉज पे, और वो जो क्लॉज होता है वो जो एक तरह से सेंटेंस होता है वो विशेषता बतलाती है नाउन या प्रोनाउन की। ठीक है, तो चलिए कुछ सेंटेंसेस के माध्यम से हम लोग सीखेंगे। This is the girl who abused me. सबसे पहले यहाँ देखना हु आ रहा है, ये हु आ रहा है मतलब यहाँ से यहाँ तक ये जो क्लॉज है ये आपका adjective clause है, ये आपका adjective clause है, और ये विशेषता बतला रहा है किसका, इस सेंटेंस का। दिस इज द गर्ल, यानी हु जो है वो गर्ल की विशेषता बतला रहा है, वो लड़की की विशेषता बतला रहा है। दिस इज द गर्ल, यही वो लड़की है, हु अब्यूज्ड मी, जिसने मुझे गाली दिया। तो जिसने जो है, ये हु जो है, जिसने मुझे, यानी किसके लिए आया, इस लड़की के लिए आया। और ये लड़की क्या है, ये लड़की एक नाउन है। यानी ये जो पूरा adjective clause है ये विशेषता बतला रहा है किसका, इस लड़की का, और ये क्या है, एक नाउन है। तो पूरी अच्छी तरीके से आपको समझ आ गई होगी। दूसरा सेंटेंस हम लोग देखते हैं, that is the player, that is the player who played well. अब देखना, सबसे पहले यहाँ शुरुआत हो गया हु से, और ये जो सेंटेंस है यह एक adjective clause है, adjective clause है। ठीक है, यह विशेषता बतला रहा है किसका, अब देखना, दैट इज़ द प्लेयर, वही खिलाड़ी है, Who played well, जो अच्छा खेला। तो जो यहाँ हु, जो का मतलब यहाँ हो गया हु, ये जो किसके लिए आया, इस खिलाड़ी के लिए। और ये प्लेयर जो शब्द है यह एक क्या है, यह एक नाउन है। यानी यहाँ भी क्या कर रहा है कि adjective clause किसी नाउन की विशेषता बतला रहा है, यानी उस खिलाड़ी की विशेषता बतलाता है, बतला रहा है। यहाँ जो है adjective clause उस लड़की की विशेषता बत-, बत-, बतला रहा है जिसने उसे गाली दिया। यहाँ उस खिलाड़ी की विशेषता बतला रहा है जो कि अच्छा खेला। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि adjective clause आपको मैं बहुत अच्छे तरीके से समझा पा रहा हूँ। और इस वीडियो के बाद आपको क्लाउज के सारे टेंशन खत्म हो जाएंगे, आपको क्लाउज में कोई दिक्कत परेशानी समस्या नहीं होगी। तो adjective clause को आपने कंप्लीट किया। चलिए अब देख लेते हैं adverb clause. Adverb clause को भी जान लेना आपके लिए बेहद ज़रूरी होगा, ठीक है। सबसे पहले इसका डेफिनेशन देख लेते हैं adverb clause का। Adverb clause qualifies verb, adjective and adverb of the principal clause. The most important thing is that कि यहाँ भी adverb clause जो है वह विशेषता बतलाता है। किसका विशेषता बतलाता है? प्रिंसिपल क्लॉज के वर्ब का विशेषता बतला सकता है, उसकी एडजेक्टिव की विशेषता बतला सकता है, ठीक है, या उसके एडवर्ब की विशेषता बतला सकता है। ध्यान से सुनना, adverb clause जो होते हैं वो प्रिंसिपल क्लॉज के वर्ब की विशेषता बतला सकता है, एडवर्ब की विशेषता बतला सकता है, या एडजेक्टिव की विशेषता बतला सकता है। यानी प्रिंसिपल वर्ब में लगे हुए वर्ब, एडजेक्टिव या एडवर्ब की विशेषता adverb clause बता सकता है, ठीक है। <clears throat> चलिए ये आपका डेफिनेशन हो गया। चलिए सेंटेंस के माध्यम से हम लोग सीखते हैं। I shall wait till he returns, ठीक है। यहाँ आपको देखना होगा कि जो विशेषता बतला रहा है वो किसका। I shall wait, मैं इंतज़ार करूँगा। यहाँ देखना है till he returns, till he returns यानी ये किसकी विशेषता बतला रहा है, इस समय की विशेषता बतला रहा है। यहाँ वेट की विशेषता बतला रहा है कि मैं इंतज़ार करूँगा उसके आने का। इंतज़ार यानी वर्ब की विशेषता यहाँ बतला रहा है ये पूरा क्लॉज टिल ही रिटर्न्स, जब तक वो आए नहीं, आएगा नहीं तब तक मैं इंतज़ार करूँगा, इंतज़ार, यस। नेक्स्ट देखो, you will pass if you work hard. अब देखना, यदि आप कड़ी मेहनत करोगे तब आप क्या करोगे, पास करोगे। यानी ये जो adverb clause है ये विशेषता बतला रहा है इस वर्ब की, पास की। यदि, यदि तुम कड़ी मेहनत करोगे तब क्या करोगे, आप पास करोगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, you may sit wherever, wherever you like. अब जहाँ चाहे वहाँ बैठ सकते हैं, यानी इस वर्ब की भी ये विशेषता बतला रहा है, बतला बतला रहा है। अब देखना, I shall wait, you will pass, you may sit. यहाँ वेट, पास और सीट ये क्या है? ये है प्रिंसिपल क्लाउज का वर्ब। और यहाँ से यहाँ जो है I shall wait, ये एक प्रिंसिपल क्लाउज है, इसका वर्ब वेट है। You will pass एक प्रिंसिपल क्लाउज है जिसका वर्ब पास है। You will sit एक प्रिंसिपल क्लाउज है जिसका वर्ब सीट है। तो इसके माध्यम से मैंने तीनों सेंटेंस के माध्यम से आपको बताया कि Adverb clause जो होते हैं किसी प्रिंसिपल वर्ब के प्रिंस सॉरी प्रिंसिपल क्लाउज के वर्ब की, एडजेक्टिव की या Adverb की विशेषता बतलाता है, जैसे सेंटेंस के माध्यम से मैंने आपको बताया है। तो बच्चों आज का क्लास आपको कैसा लगा आप ज़रूर से ज़रूर बताएंगे। इस क्लास में आपको बताया noun clause, adjective clause और adverb clause, इन तीनों क्लाउजेस के बारे में आपको सारी जानकारी दे दिया। और मैं कोशिश करूँगा कुछ एक वीडियोज़ यदि बने तो मैं क्लाउज पे वीडियो बना करके आपको और कुछ क्लैरिफाई करूँगा। तो फिलहाल और मोटा मोटे आप जान लें noun clause, adjective clause और adverb clause. इसके पहले मैंने क्लाउज की डेफिनेशन बताया, सबऑर्डिनेट क्लाउज, मेन क्लाउज, जो भी जितने क्लाउजेस हैं उसके जो सेंटेंसेस हैं उसके बारे में बताया। तो उम्मीद करता हूँ कि सारे वीडियो बहुत पसंद आ रहे हैं आपको, और अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को शेयर करना और लाइक कर देना। Thanks for watching.